नमस्कार दोस्तों, देशमुख सर के चैनल में आपका स्वागत है। हम नवोदय विषय और गणित विषय के बारे में आपके साथ लगातार चर्चा करते आए हैं और उनसे संबंधित प्रश्नों को और हल करते आए हैं। हम लगातार नवोदय और गणित विषय के वीडियो बना के लाते हैं और उसको सरल रूप से आपको समझाने की कोशिश करते हैं। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हमने एक नए प्रयोग करते हुए सहायक शिक्षण सामग्री के बारे में आपके साथ चर्चा किया है। लगातार हमने आपको सहायक शिक्षण सामग्री के निर्माण और विषय उसके, उससे संबंधित सारे सवालों के बारे में आपके साथ चर्चा किया था और वीडियो बना के आपके समक्ष रखा था। आशा करते हैं आपको ज़रूर ये वीडियो पसंद आता होगा। अभी उसी सहायक शिक्षण सामग्री के बारे में आज भी हम चर्चा करेंगे। आज हम एक नए नए सहायक शिक्षण सामग्री जो हमारे समक्ष है उसका नाम है ज्ञान पिटारा, उसके बारे में बात करेंगे कि ये सहायक शिक्षण सामग्री किस प्रकार का है और किस प्रकार बच्चों के लिए ये सहयोगी होगा और उसके ज्ञान को किस प्रकार से बढ़ा, बढ़ाएगा, इसके बारे में हम आपके साथ चर्चा करेंगे। हमारा आज का विषय है सहायक शिक्षण सामग्री TLM teaching learning material के अंतर्गत ज्ञान पिटारा। चलिए देखते हैं कि ज्ञान पिटारा कैसे काम करता है और बच्चों को किस प्रकार से सहयोग प्रदान करता है। चलिए आज हम अपने सहायक शिक्षण सामग्री ज्ञान के पिटारा के बारे में विस्तार के साथ आपके साथ चर्चा करेंगे। यह एक दे, देखने में आपको एक डब्बा नुमा दिख रहा है और इस पर लिखा हुआ है ज्ञान पिटारा। पिटारा का अर्थ आप समझते हैं, फिर भी मैं आपको उसके बारे में बता दूं कि पिटारा का अर्थ होता है कि एक ऐसा चीज़ जिसके अंदर हाथ डालने से कुछ ना कुछ मिलता ही रहता है, उसे पिटारा कहते हैं। तो हमने ये बनाया है ज्ञान का पिटारा। ज्ञान पिटारा, इसके अंदर भी आपको ज्ञान की सारी चीज़ें मिलेगी, यानी एक ऐसा पिटारा जिसके अंदर बहुत सारी ज्ञान की बातें आपको देखने को, पढ़ने को और समझने को मिलेगी। आप जब इसको खोलेंगे तो आपको खुद महसूस होगा कि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को समाहित कर गया है। चलिए अब हम आज का TLM ज्ञान का पिटारा को खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ को समाहित किया गया है। चलिए खोलते हैं। जब खोलने के बाद इसमें हम देखते हैं कि इसमें चारों दिशाओं की तरफ एक एक पट खुल चुका है। हम उस पट को और खोल के देखते हैं कि उसके अंदर क्या चीज़ है। इसमें देखते हैं कि हमारे देश का, ये हमारा भारत देश के बारे में संपूर्ण जानकारी इसके अंदर समाहित कर दिया गया है। हम अपन, हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ को रखा गया। भारत के भारत के पड़ोसी देश के बारे में जानकारी दी गई है। भारत के पड़ोसी देश की जानकारी और उसका नक्शा नक्शा भी बनाया गया है। हम नक्शा के माध्यम से देखते हैं कि भारत के पड़ोस में कौन-कौन सा देश है। पाकिस्तान, चीन, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान। उसके बारे में यहाँ पर बाजू में भी लिख के बताया गया है कि भारत के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं। इसी प्रकार हम देखते हैं कि दूसरे पट, दूसरे पट में क्या चीज़ की जानकारी समाहित कर दी गई है। इसमें देखते हैं कि भारत की प्रमुख नदियाँ एवं पर्वत श्रेणी के बारे में बताया गया है। भारत की प्रमुख नदियाँ कौन-कौन सी है और भारत की प्रमुख पर्वत श्रेणियाँ कौन-कौन सी है, उसको विथ नक्शा के माध्यम से समझाया गया है। जैसे हम देखते हैं कि भारत की प्रमुख नदियाँ कौन सी है, गंगा नदी, ये कहाँ से निकलती है, उत्तराखंड के गोमुख से निकलती है और इसका कुल किलोमीटर कितना है, 2525 किलोमीटर है। इसी प्रकार दूसरी नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र नदी, यह मानसरोवर झील के आंग, आंगसी ग्लेशियर से निकलती है। इसी प्रकार तीसरी नदी है सिंधु नदी, तिब्बत के मानसरोवर के चेमा चेमायुंगडुंग से निकलती है, यह कुल 2880 किलोमीटर है। इसी प्रकार गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है, नासिक से निकलती है। नासिक कहाँ है, महाराष्ट्र में है। इसी प्रकार भारत की प्रमुख पर्वत श्रेणी कौन कौन सी है उसके बारे में बताया गया है। पहला है अरावली पर्वत श्रेणी, यह गुजरात, राजस्थान और दिल्ली में यह पर्वत श्रेणी स्थित है। इसी प्रकार दूसरा विंध्याचल पर्वत श्रेणी है जो मध्य प्रदेश में है। इसी प्रकार सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है जो मध्य प्रदेश में है। इसी प्रकार पूर्वोत्तर की पर्वत श्रेणी कौन कौन सी है, मेघालय, असम, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, ये पूर्वोत्तर की पर्वत श्रेणी इन राज्यों को, को इन राज्यों में मिल आ, होती है। इसी प्रकार उसके बारे में नक्शा के माध्यम से समझाया गया है कि ये सारी पर्वत श्रेणियाँ कहाँ कहाँ हैं। आप नक्शा में इसको देख के बच्चों को बता सकते हैं कि इस जगह पे कौन सी पर्वत श्रेणी स्थित है। इसी प्रकार तीसरे पट में हम देखते हैं कि भारत का एक नक्शा बना हुआ है, उसमें पूरे राज्य का अलग-अलग नक्शा हुआ है, उसके अंदर में नक्शा बना हुआ है और उन राज्यों के नाम भी लिखा हुआ है। <clears throat> हम यहाँ पर राज्य और उसके राजधानियों के नाम को अलग से विस्तार से लिखे हुए हैं। जैसे आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती, बिहार की राजधानी पटना, गोवा की राजधानी पणजी, तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई। और इससे क्या होता है कि बच्चे को जब हम राजधानी और राज्य के बारे में बताते हैं तो वह नक्शा के माध्यम से समझ पाता है कि राज्य वो कहाँ पर है और उसकी राजधानी भी कहाँ पर है। इस प्रकार वो नक्शे के माध्यम से राज्य और राजधानी को के बारे में विस्तार से समझ सकता है। इसी प्रकार हमारे अगले इसमें एक चीज़ और दर्शाया गया है कि हमारे राज्य में, हमारे देश में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। अंडमान निकोबार, निकोबार, चंडीगढ़, दादर एंड हवेली, दिल्ली, लद्दाख, लक्षद्वीप, जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी। और वो नक्शे में हम उसको आसानी के साथ समझा बता सकते हैं कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह किसे कहते हैं, अंडमान और चंड दूसरा है चंडीगढ़ कहाँ पर है, दादर और नगर, नगर हवेली कहाँ पर है, दिल्ली कहाँ पर है। इस प्रकार हम नक्शा दिखा के बच्चों को केंद्र शासित राज्यों के बारे में विस्तार के साथ हम बता सकते हैं। इसी प्रकार आगे देखते हैं कि इसी में, इसी के अंतर्गत हमारे बीच में और क्या चीज़ है। इसके अंतर्गत देखते हैं कि हमारे सहायक शिक्षण सामग्री में भारत के प्रमुख राष्ट्रीय मार्ग के बारे में, राजमार्ग के बारे में बताया गया है। जैसे कि हमारे प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग हैं N H one, N H one A, N H three, N H six और ये सारे रास्ते का नक्शा में दर्शाया गया है कि कौन सा कौन सा कौन सा राजमार्ग कहाँ से कहाँ तक गया हुआ है। चलिए इस प्रकार जब हम इसका पहला ढक्कन खोलते हैं तो हमको भारत के बहुत सारी चीज़ों की जानकारी एक छोटे से जगह मिल जाती है, जिसे बच्चे आसानी के साथ देख लेते हैं और समझ जाते हैं। और जब तक बच्चे इसकी पूरी जानकारी को याद ना कर ले तब तक हमें अगला ढक्कन नहीं खोलना है। बच्चे जब इस पहले ढक्कन खोलने के बाद उसमें समाहित जितने प्रकार की जानकारी उसको अच्छे से समझ न ले और अच्छे से याद न कर ले तब तक वो दूसरे ढक्कन को नहीं खोलेगा। ये इस, इस पिटारे का नियम है। अब जब वो बच्चा पूरी चीज़ को जान जाएगा तब उसके बाद हम उस पिटारे के दूसरे ढक्कन को खोलेंगे। अब अब हम हमारे सहायक शिक्षण सामग्री के दूसरे ढक्कन को खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ का समाहित किया गया है। इसके अंदर देखिएगा बहुत सारी बहुत सारी भारत देश की जानकारी समाहित करके रखे हैं जो बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हो गए। चलिए हम खोल के देखते हैं कि हमारा सहायक शिक्षण सामग्री का दूसरा ढक्कन खोलने के बाद क्या मिलता है इस पिटारे के अंदर। जब हमने दूसरे ढक्कन को खोला तो हमें बहुत सारी चीज़ें भारत के बारे में मिली। जैसे देखते हैं कि भारत का रा, राष्ट्रीय चिन्ह क्या है। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक चिन्ह। यह कब अपनाया गया? 26 जनवरी सन 1950 को भारत देश ने उसे अपनाया। इसी प्रकार भारत का राष्ट्रीय झंडा क्या है? ध्वज, तो तिरंगा है। राष्ट्रीय ध्वज क्या है? तिरंगा है। इसे किस किस समय हमने अपनाया? 22 जुलाई सन उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा भारत देश ने इसे अपनाया। चलिए इसके बारे में हमारे विस्तार से जानकारी मिल गई। इसी प्रकार हम देखते हैं कि हमारा राष्ट्रीय वृक्ष क्या है। राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। और राष्ट्रीय फूल कब है? कमल। इसका वैज्ञानिक क्या नाम क्या है? निलंबियन न्यूसीफेरा। इस प्रकार इस राष्ट्रीय वृक्ष और राष्ट्रीय फूल के बारे में हम बच्चों को विस्तार से समझा सकते हैं और बता सकते हैं। इसी प्रकार हम देखते हैं कि अगले पार्ट में क्या है, राष्ट्रीय मिठाई जलेबी। हमारा राष्ट्रीय मिठाई क्या है? जलेबी। इसको सत्रह मई 2019 को हमारे देश ने राष्ट्रीय मिठाई की मान्यता दी जलेबी को। इसी प्रकार राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? रुपया। भारत में राष्ट्रीय मुद्रा को 15 जुलाई सन 2010 को मान्यता दी गई। इस प्रकार हम देखते हैं कि हमा, हमारा तीसरे पट में क्या चीज़ दिया है। तीसरे पट में देखते हैं कि हमारा राष्ट्रीय पक्षी के बारे में विस्तार से बताया। राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? भारतीय मोर। इसे, इसका वैज्ञानिक नाम है पावो क्रिस्ता क्रिस्टानुस। इसी प्रकार इसको भारत देश ने 26 जनवरी उन्नीस को राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया। अपना राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ, जिसे भारत देश ने अप्रैल 1973 को राष्ट्रीय पशु घोषित किया। इसका वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा टिग्रिस। इसी प्रकार हम हम देखते हैं कि इस दूसरी, दूसरा ढक्कन खोलने के बाद हमें भारत देश के बहुत सारी चीज़ों की जानकारी आसानी के साथ मिल गई, जिसे बच्चों को आसानी के साथ हम सिखा सकते हैं। और बच्चे जब तक दूसरे पट के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी नहीं ले लेंगे तब तक हमें तीसरा पट भी नहीं खोलना है। जब जब पूर्ण रूप से बच्चे उस दूसरे पट के बारे में जान जाएंगे तो उसके बाद हम तीसरे पट को खोल के देखेंगे कि उसके अंदर क्या चीज़ को हमने समाहित किया है।
अब हम तीसरे पट को खोल के देखते हैं कि इसके अंदर हमने क्या चीज़ डाला है। ये पिटारा वाकई में हमें ऐसा लगता है कि बहुत सारी चीज़ों का समावेश है। अब तीसरे तीसरे ढक्कन को खोलने के बाद देखते हैं कि उसके अंदर और क्या मिलता है। चलिए इसको खोल के देखते हैं। जब हमने तीसरे पट को खोला तो यहाँ पर हमने पाया कि इसके अंतर, अंदर में भारत के प्रधानमंत्री जी, भारत के राष्ट्रपति जी और भारत के राष्ट्रीय नदी, राष्ट्रीय राष्ट्रीय फल के बारे में भी चर्चा की गई है। चलिए हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत मुख्य रूप से क्या-क्या चीज़ की जानकारी दी गई है। इसमें भारत के राष्ट्रपति के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। जितने जितने भी राष्ट्रपति हमारे बनते गए उन सभी का नाम और उनका कार्यकाल के बारे में लिखा जानकारी है। जैसे प्रथम राष्ट्रपति हमारे कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। उनका कार्यकाल रहा 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ पैंसठ तक। इसी प्रकार सत्रहवें नंबर के राष्ट्रपति जी रहे रामनाथ कोविंद जी, जिनका कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2017 से 24 जुलाई 2022 तक। इसी प्रकार वर्तमान में हमारे राष्ट्रपति जी हैं आदरणीय द्रौपदी मुर्मू जी, जिनका कार्यकाल चल रहा है 25 जुलाई 2022 से वर्तमान तक। यहाँ पर हमारे राष्ट्रपति जी का एक फ़ोटो भी है और उसके बारे में विस्तार से दिया गया है कि वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं, भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति है और ये भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति है। जनजाति समुदाय से संबंधित पहली महिला राष्ट्रपति जी हैं। इस प्रकार इसमें भारत के राष्ट्रपति के बारे में पूरे विस्तार के साथ बताया गया है। हम देखते हैं कि इसमें अगली क्या जानकारी दी गई। इसमें हमारे प्रधानमंत्री जी के बारे में जानकारी दी गई है कि हमारे देश में कितने प्रधानमंत्री आए और उनके, उनका कार्यकाल क्या-क्या रहा। जैसे पहला प्रधानमंत्री जी हमारे रहे श्री जवाहरलाल नेहरू जी, उनका कार्यकाल का आरंभ हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से और समाप्ति हुआ सत्रह मई उन्नीस सौ चौंसठ से। दूसरा प्रधानमंत्री जी रहे गुलजारी लाल जी नंदा, जिनका कार्यकाल सत्रह मई उन्नीस सौ चौंसठ से नौ जून उन्नीस सौ चौंसठ चौंसठ तक रहा। इसी प्रकार जितने भी हमारे प्रधानमंत्री आते गए उनके बारे में विस्तार के साथ, उनके कार्यकाल के बारे में विस्तार से चर्चा, विस्तार से बताया गया है। अभी वर्तमान में हमारे प्रधानमंत्री जी हैं श्री नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी जी, जिनका कार्यकाल 26 मई 2014 से अभी तक चल रहा है। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का कार्यकाल और उसका विस्तार, उनका फ़ोटो के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है। हम अगले पट पे देखते हैं कि हमारा राष्ट्रीय खेल कौन सा है। हमारा राष्ट्रीय खेल हॉकी है, उसका चित्रमय है। और राष्ट्रीय त्यौहार कौन सा है? पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी हमारा राष्ट्रीय त्यौहार है और उसका चित्र आपके समक्ष है। ये बच्चों को जानकारी देता है कि राष्ट्रीय खेल क्या है और राष्ट्रीय त्यौहार कौन-कौन से हैं। इसके बारे में बच्चों को जानकारी इस सहायक शिक्षण सामग्री माध्यम से आसानी के साथ हम दिखा सकते हैं। इसी प्रकार राष्ट्रीय नदी कौन सी है? गंगा नदी है। और भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम। ये भारत देश में आम की सौ प्रजाति पाई जाती है, इसके बारे में भी बताया गया है। इस प्रकार इस तीसरे पट खोलने पर हमें बहुत सारी जानकारी आसानी के साथ बच्चों को मिल जाएगी और बच्चे उन सारी जानकारियों को आसानी के साथ सीख पाएंगे। इसी प्रकार जब वो तीसरे पट को पूरी जानकारी जब तक नहीं जान पाएंगे तब तक अगले पट को नहीं खोलना है। जब वो पूर्ण रूप से तीसरे पट की जानकारी उनको मिल जाएगी तब हम अगले पट की ओर आगे बढ़ेंगे। चलिए देखते हैं कि अगले पट में अब क्या है। अब हम अगले ढक्कन की ओर देखते हैं। अगले टीएलएम की अगली कड़ी में आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि इस इसके अंतर्गत क्या रख, क्या रखा हुआ है। ये हमारे छत्तीसगढ़ के बारे में जानकारी शायद समाहित की गई है, इसके बारे में है। हम देखते हैं कि इसके अंदर वास्तव में है क्या। चलिए हम तीसरे ढक, अगले ढक्कन को खोलते हैं। अगले ढक्कन को खोलने के बाद हमने देखा कि इसमें इसमें छत्तीसगढ़ के बारे में बहुत सारी जानकारी दी गई है विथ नक्शा के साथ। जैसे छत्तीसगढ़ के न, छत्तीसगढ़ की नदियाँ, छत्तीसगढ़ की नदियाँ कहाँ से कहाँ तक बहती, उनके उसका नक्शा भी दिखाया गया है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ के परिवहन, छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ सड़क मार्ग है उसके बारे में जानकारी इसमें चित्र में है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं वो भी चित्र में नक्शा में समाहित दिख रहा है। जैसे कि यहाँ पर छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य है तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश। इस प्रकार छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य के बारे में हम जानकारी बच्चों को दे सकते हैं। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ के जिलों के बारे में इसमें नक्शा में दिखाया गया कि दिखाया गया है। इस प्रकार हम बच्चों को इसके जितने सारे ज़िले हैं उसके बारे में हम उसको बता सकते हैं। हम देखते हैं कि इस चौथे ढक्कन को खोलने के बाद बच्चों को छत्तीसगढ़ के बारे में बहुत सारी जानकारी हम आसानी के साथ आसानी के साथ दे सकते हैं और बता सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में क्या-क्या, छत्तीसगढ़ के ज़िले कौन-कौन से हैं, छत्तीसगढ़ के नदियाँ कौन-कौन से हैं और छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं और छत्तीसगढ़ के परिवहन क्या-क्या है। चलिए चलिए हम देखते हैं इसके अगले ढक्कन को खोल के कि इसके अंदर और क्या चीज़ समाहित है। पिटारा का अगला ढक्कन खोलने के बाद देख पाया कि इसके अंतर्गत हमें इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य के प्रमुख जो राजकीय पशु पक्षी और फूल के बारे में बताया गया। जैसे कि हमारे छत्तीसगढ़ का राजकीय पक्षी क्या है? पहाड़ी मैना। वो चित्र के रूप में दिखाया गया ताकि बच्चे उसे आसानी के साथ देख सके, समझ सके कि पहाड़ी मैना किस प्रकार से होता है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ का राजकीय फूल क्या है? गेंदा। बच्चे तो गेंदा जानते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि छत्तीसगढ़ का ये राजकीय फूल है। तो हम इसके माध्यम से बच्चों को बता सकते हैं कि ये जो गेंदा है वो छत्तीसगढ़ का राजकीय फूल है। इसी प्रकार साल वृक्ष जंगलों में पाया जाता है, बच्चे उसके बारे में भी जानते हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं है कि यह छत्तीसगढ़ की राजकीय वृक्ष है। तो इस प्रकार हम बच्चों को छत्तीसगढ़ का राजकीय वृक्ष, साल वृक्ष के बारे में विस्तार के साथ हम बता सकते हैं। इसी प्रकार हम देखते हैं कि छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु कौन सा है। छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु वन भैंसा है। वन भैंसा तो सभी जानते हैं, लेकिन वो हमारे राजकीय पशु है, इसके बारे में बच्चों की जानकारी नहीं, तो हम उसे आसानी के साथ चित्र के द्वारा बता सकते हैं कि हमारे छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु वन भैंसा है। इस प्रकार इस इस कड़ी को खोलने के बाद हमें छत्तीसगढ़ के राजकीय पशु, पक्षी, फूल, वृक्ष के बारे में जानकारी मिलती है और हम बच्चों को आसानी के साथ उसके बारे में परिचित करा सकते हैं। चलिए हम देखते हैं सहायक शिक्षण सामग्री के अगले पट को खोल के। अगला ढक्कन जब हम खोलेंगे तो इसके अंतर्गत क्या चीज़ मिलेगा, चलिए इसको खोल के देखते हैं। इसको जब हमने खोला तो हमने पाया कि इसके अंतर्गत हमारे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जी भूपेश बघेल जी हैं। क्योंकि बच्चे फ़ोटो देखते हैं लेकिन नाम से वाकिफ़ नहीं होते, तो हम फ़ोटो दिखा के बच्चों को उनके बारे में बता सकते हैं कि हमारे राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री जी हैं। इसी प्रकार हमारे राज्य के राज्यपाल कौन है उसके बारे में भी हम बता सकते हैं कि हमारे राज्य के वर्तमान राज्य राज्यपाल महामहिम अनुसुईया उइके जी हैं, जिनका कार्यकाल 10 जुलाई 2019 से वर्तमान में जारी है। और इसमें पूरे राज्यपाल की सूची बनी हुई है कि हमारे राज्य में कितने प्रकार क्यों कौन कौन <clears throat> राज्यपाल हुए और उनका कार्यकाल रहा, कब से कब तक रहा। इसी प्रकार हमारे छत्तीसगढ़ के त्यौहार के बारे में विस्तार से चर्चा की गई, विस्तार से फोटो समेत मनाया गया है और बच्चों को बता सकते हैं कि हमारा ये छत्तीसगढ़ी त्यौहार है। इसी प्रकार हमारा छत्तीसगढ़ का दूसरा त्यौहार हरेली है, जिसे हम पूरा राजकीय सम्मान के साथ मनाते हैं। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ का त्यौहार पोला त्यौहार, जिसको भी हम बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। यह हमारे राज्य के प्रमुख त्यौहार है। इस प्रकार यह सहायक शिक्षण शिक्षण सामग्री देखने में बहुत सुंदर लगता है, जिसे बच्चे देख के खुश होते हैं और आसानी के साथ और आराम से बैठ के मज़ा ले लेके सामान्य ज्ञान की जानकारी को प्राप्त करते हैं। इस प्रकार सामान्य ज्ञान से बना हुआ है सहायक शिक्षण सामग्री आपको ज़रूर पसंद आएगा। आपको जब ये पसंद आए तो आप मेरे वीडियोस को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।